हेलो दोस्तों, मैं अपने गांव के खलिहान पे आ चुका हूं और मैं यहां के हर एक नज़ारा को दिखाऊंगा। इस खलिहान के पास में हमारे गांव के दो पवित्र स्थान भी हैं, एक तो हजारिया बाबा और दूसरा शीतला माता का मंदिर। इन दोनों पवित्र स्थान के दर्शन भी आज आप लोगों को कराऊंगा और उस खलिहान का नज़ारा भी दिखाऊंगा। दोस्तों, मैं बचपन के टाइम में यहीं पे अपना अधिकतर खेलने कूदने में समय व्यतीत करता था। तो दोस्तों, और लॉकडाउन के टाइम पे मैं अक्सर इसी स्थान पे बैठता था और यहाँ गांव के लोग या जो भी क्रिकेट खेलते थे उस क्रिकेट का आनंद भी यहीं पे बैठ के लिया करता था दोस्तों। और ये हमारे गांव की बहुत बड़ी फील्ड है, यहाँ पे लोग खेलते कूदते हैं और हर वर्ष यहाँ पे एक टूर्नामेंट भी होता है जहाँ पे बहुत दूर दूर की टीमें आया करती हैं। तो दोस्तों मैं चलते हैं उस दोस्तों मैं हजारिया बाबा के मंदिर पे आ चुका हूँ। जय हो हजारिया बाबा की। यहाँ के मंदिर के हर एक नज़ारों को दिखाऊंगा दोस्तों। ये एक बरगद का पेड़, बहुत बड़ा बरगद के पेड़ है। यहाँ पे ये बरगद का पेड़ छाया भी बहुत अच्छे से प्रदान करता है। और यहाँ पे ये एक कैथा का पेड़ है। ये कैथा अपने सीजन में फल देता और इसके फल का आनंद भी लेते हैं दोस्तों। दोस्तों ये बहुत बड़ी हजारिया बाबा की मूर्ति है। इसकी बड़ी मान्यता है। हमारे गांव के लोग कोई भी पवित्र काम करते हैं, जैसे शादी है, कुछ भी हुआ पवित्र काम, तो इनके दर्शन जरूर करने आते हैं। ये एक हवन कुंड है। यहाँ पे हर वर्ष शिवरात्रि के दिन भव्य विशाल भंडारा होता और यहाँ पे गांव के लोग सभी आके एंजॉय करते हैं इस भंडारे का। और यहाँ पे ये हवन कुंड भी हो बना है, हवन कुंड। और ये एक छोटी सी कुटिया है। ये कुटिया पे हालांकि कोई रहता नहीं है, लेकिन ये मेरे बड़े काम की है। मैं मॉर्निंग के टाइम में, बरसात टाइम में जब भी घूमने आता था और बारिश मुझे मिलती थी तो मैं इसी कुटिया का सहारा लिया करता था या हूँ, अभी भी लेता हूँ। बारिश होती है तो मैं अक्सर इसी फील्ड में प्रतिदिन मॉर्निंग टाइम में मॉर्निंग वॉक के लिए आता हूँ। और ये एक इसे क्या कहोगे, भगवान का, शिव भगवान का बेस, इसके ऊपर का भाग शिवलिंग नहीं है। ये शिवलिंग हमारे गांव के मंदिर में स्थापित कर दिया गया है। जब मैं अपने गांव के मंदिर का नज़ारा आपको दिखाऊंगा तो इस शिवलिंग को भी वहीं पे आपको लोगों को दिखाऊंगा दोस्तों। यहाँ पे देख पा रहे होंगे बहुत सारे सुंदर सुंदर पुष्प भी लगे हैं और यहाँ पे ये एक तालाब भी है। और ये जो दूसरा मंदिर था शीतला माता का, ये मंदिर है। इस मंदिर के भी अभी हम लोग चलेंगे दर्शन करने। इस मंदिर के भी दर्शन हम लोग अभी करने चलते हैं। चलिए आइए चलते हैं मंदिर के दर्शन करने।
और दोस्तों हम शीतला माता के मंदिर पे आ चुके हैं और इस मंदिर के दर्शन भी आप लोगों को मैं कराता हूँ। चलते हैं अंदर की तरफ और इस मंदिर के दर्शन भी कराता हूँ। इस मंदिर के बगल में दोस्तों बरम बाबा मतलब कि पीपल का पेड़ बहुत बड़ा हुआ करता था, मतलब कह सकते हैं ये कई साल पुराना पेड़ था। इस वर्ष बरसात के टाइम में आंधी या तूफान की वजह से गिर गया है और सूख भी गया है। तो दोस्तों और मैं आप लोगों को इस मंदिर के चारों तरफ बहुत सुंदर सुंदर पुष्प भी लगे हैं और हरियाली देख के आनंद की प्राप्ति हो रही है। जय हो सी माता की। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी मूर्तियाँ हैं देवी देवताओं की। ये दुर्गा माता की मूर्ति है, गणेश भगवान की मूर्ति, बहुत सारी देवी देवताओं की मूर्तियाँ हैं। आज मैं इन देवी देवताओं का आशीर्वाद लूँगा और उम्मीद करता हूँ आप लोगों की भी मनोकामनाएं पूरी जरूर हों। दोस्तों इस मंदिर के बगल में एक बहुत बड़ा तालाब भी है। इस वर्ष नहर में पानी न आने की वजह से इस तालाब में पानी नहीं आ पाया है। पानी अधिक न होने की वजह से मुझे लग रहा है इस वर्ष सिंघाड़ा यहाँ पे नहीं लग पाएगा। अगर सिंघाड़ा लगता तो खूब खाने का आनंद लिया करते थे हम लोग। तो हलाल की और इस मंदिर के नज़ारा मैं दिखाता हूँ चारों तरफ का। यहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर फूल लगे हुए हैं, ये हरियाली बहुत अच्छी लग रही है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को हजारिया बाबा का मंदिर और शीतला माता के मंदिर के दर्शन करके आनंद की प्राप्त हुई हुई। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगली वीडियो में पुनः मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.